भारत सरकार की वैक्सीन मैत्री भारत की जनता के लिए कितना सही साबित हुई, यह आज के परिवेश में देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विश्लेषकों के मुताबिक इस बात को जाने दें कि कैसे भारत ने 2004 में विदेशी मदद लेनी बंद कर दी थी और अब लेने लगा है। उसके अनुसार कुछ महीने तक भारत उन बड़े देशों में शामिल था जो दूसरे जरूरतमंद देशों की सहायता कर रहा था। भारत ने पिछले साल महामारी से निपटने के लिए 100 से अधिक देशों को दवाइयाँ भेजी और पड़ोसियों की सहायता के लिए आसान शर्तों पर कर्ज भी दिए। भारत उन फ्रंटलाइन देशों में शामिल था जो कोरोना टीके की वैश्विक मुहिम में शामिल था। अप्रैल में के शुरू में कोरोना की दूसरी लहर से हो रही तबाही के बाद लोगों को ये समझ में आया कि मोदी सरकार ने इससे निपटने के लिए ठोस कदम नहीं उठाए थे। पीड़ित लोग मोदी से जवाब मांग रहे हैं कि हम यहाँ तक कैसे पहुँचे कि आज हमें दूसरे देशों से मदद मांगनी पड़ रही है। मोदी सरकार ने इस वैश्विक टीकाकरण की मुहिम के अंतर्गत जो मदद देनी शुरू की थी, उसका नाम वैक्सीन मैत्री रखा था। भारत ने दर्जनों देशों को वैक्सीन सप्लाई भी की, लेकिन इस बात का ख्याल नहीं रखा गया कि देश के 135 करोड़ आबादी के लिए वैक्सीन काफ़ी मात्रा में कैसे उपलब्ध हो सकेगा। जैसा कि देश के उप मुख्यमंत्री, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने अपने एक हाल के ट्वीट में कहा, विदेशों में बेचने के लिए केंद्र के पास साढ़े छह करोड़ वैक्सीन थे और अब राज्य मांगे तो केवल साढ़े तीन लाख। बीजेपी बताया कि अपने देश के लोगों को मरता हुआ छोड़कर विदेशों में वैक्सीन बेचने की आखिर क्या मजबूरी है। पूर्व राजदूत अचल मल्होत्रा कहते हैं कि वैक्सीन मैत्री की मुहिम को अभी के परिप्रेक्ष्य में देखना मुनासिब नहीं होगा। वो कहते हैं, मेरा दृढ़ मत है कि अतीत में लिए गए किसी भी निर्णय को उस स्थिति की पृष्ठभूमि में देखना जाना चाहिए जो उस समय था। यह एक सही निर्णय था जब इसे घरेलू आवश्यकताओं के लिए और विदेशी खपत के लिए टीके के कैलिब्रेटेड सप्लाई के आकलन के आधार पर लिया गया था। लेकिन वो वैक्सीन मैत्री पर उठने वाले सवालों को भी समझते हैं। वो कहते हैं, दूसरी लहर ने अचानक परिदृश्य को बदल दिया, जब टीके की सप्लाई हमारी निरंतर आवश्यकताओं के साथ तालमेल नहीं रख पाती है। इसलिए वैक्सीन मैत्री को लॉन्च करने की बुद्धिमत्ता पर कुछ सवाल उठने लाजमी हैं। हालाँकि वैक्सीन मैत्री भारत को लाभ में मिला। वास्तव में वैक्सीन मैत्री से पैदा हुई साख ने देश विदेश सहयोग से मिलने वाली मदद सुनिश्चित करने में अहम भूमिका भी निभाई। लेकिन राजीव डोगरा के मुताबिक ये भी एक सच है कि दुनिया भर में वैक्सीन फैक्ट्री की भारत की छवि को भी क्षति पहुँची है।